हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel JP classes पे। इससे पहले के वीडियो में हम लोग क्लास एट का पहला चैप्टर संसाधन के बारे में पढ़ चुके थे, उसके डीपली हम लोग रीड कर चुके थे। आज हम लोग उसके बारे में जानेंगे, परिभाषा को जानेंगे। संसाधन, resource, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है resource, हमारे चारों ओर नजर आने वाली वस्तुएं जो हमारे लिए उपयोगी है एवं हमारी बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति करती है, संसाधन कहलाती है। जैसे पानी, साबुन, रिक्शा, मोटर गाड़ी आदि। संसाधनों के प्रकार। संसाधन मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं: प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित संसाधन, मानव संसाधन। प्राकृतिक संसाधन जिसको इंग्लिश में बोला जाता है नेचुरल रिसोर्सेज, resource. प्राकृतिक संसाधन का परिभाषा हम लोग देखेंगे। वैसे संसाधन जो प्राकृतिक से प्राप्त होते हैं और बिना अधिक संशोधन के उपयोग में लाए जाते हैं, प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। मतलब प्राकृतिक संसाधन में ऐसा संसाधन होता है जो प्राकृतिक द्वारा प्राप्त होता है और बिना अधिक संशोधन, बिना ज़्यादा मेहनत किए हुए ही उसको उपयोग में लाया जाता है, प्राकृतिक संसाधन कहलाता है। जैसे नदियाँ, जल, मृदा, खनिज, वायु आदि, ये सब क्या है, प्राकृतिक संसाधन के उदाहरण हैं। दूसरा है मानव निर्मित संसाधन, मेड मैन मेड resource. जब प्राकृतिक पदार्थों का वास्तविक रूप बदल दिया जाता है तथा उनका प्रयोग अन्य वस्तुओं को बनाने में किया जाता है तो नई निर्मित वस्तुएं मानव निर्मित संसाधन कहलाती हैं। जो मानव निर्मित संसाधन है वह ऐसा संसाधन होता है जो प्राकृतिक द्वारा जो पदार्थ है उसको वास्तविक रूप बदल दिया जाता है, मनुष्य अपने उपयोग के अनुसार उसको बदल देता है, तो वह नया निर्मित जो वस्तु होता है वही मानव निर्मित वस्तु कहलाता है। जैसे जैसे लौह अयस्क एक प्राकृतिक संसाधन है। जो लौह अयस्क है एक क्या है, प्राकृतिक संसाधन है। इससे लोहा का निष्कासन कर कर क्या बनाया जाता है, मशीन, औजार, वाहन आदि बनाए जाते हैं। तो लौह अयस्क क्या हो गया, प्राकृतिक संसाधन। तो इसको मानव अपने आवश्यकता अनुसार लोहा निकाल कर क्या बना देता है, मशीन बना देता है, औजारें बना लेता है, वाहन बना लेता है आदि बना देता है। तो यह मानव निर्मित संसाधन है। फिर तीसरा है मानव संसाधन, ह्यूमन resource. तो मानव स्वयं में एक संसाधन है। मानव जो है स्वयं एक क्या है, संसाधन है। मानव को संसाधन उसकी संख्या, शारीरिक एवं मानसिक शक्ति बनाती है। मानव को संसाधन क्या बनाती है, तो उसकी संख्या, शारीरिक एवं मानसिक शक्ति ही उसको संसाधन बनाती है। अब प्राकृतिक संसाधन को चार वर्गों में बांटा गया है। उत्पत्ति के आधार पर दो वर्गों में बांटा गया है। प्राकृतिक संसाधन को उत्पत्ति के आधार में आधार पर दो वर्गों में बांटा जाता है, अजैव संसाधन, जैव संसाधन। अजैव संसाधन यानी एबियोटिक resource, एबियोटिक resource जो वैसे संसाधन जो निर्जीव हो, वैसा संसाधन होता है जो निर्जीव हो, अजैव संसाधन कहलाते हैं। जैसे मृदा, चट्टान, हवा, जल आदि, ये सब क्या है, अजैव संसाधन है।
फिर है जैव संसाधन, बायोटिक resource. वैसे संसाधन जो सजीव होते हैं, जैव संसाधन वैसा संसाधन होते हैं जो सजीव होते हैं, जैव संसाधन कहलाते हैं। जैसे पौधे, जंतु और मानव, ये सभी क्या है, जैव संसाधन है। फिर विकास के आधार पर भी प्राकृतिक संसाधन को दो वर्गों में बांटा जाता है, वास्तविक संसाधन, संभाव्य संसाधन। वास्तविक संसाधन यानी रियल resource, वैसे संसाधन वास्तविक संसाधन होते हैं जिसकी मात्रा ज्ञात हो, वैसा संसाधन जिसकी मात्रा क्या हो, ज्ञात हो, और जिनका उपयोग वर्तमान समय में किया जा रहा है वह वास्तविक संसाधन कहलाता है। वास्तविक संसाधन की मात्रा हमेशा क्या होती है, ज्ञात होती है। जैसे जैसे पश्चिम एशिया में खनिज तेल, महाराष्ट्र के दक्कन पठार की काली मिट्टी, झारखंड में कोयला, बॉक्साइट आदि, ये सभी क्या है, वास्तविक संसाधन के उदाहरण हैं। उसके बाद है संभाव्य संसाधन, पॉसिबल resource. वैसे संसाधन संभाव्य संसाधन होते हैं जिसकी मात्रा ज्ञात नहीं है। वैसे संसाधन संभाव्य संसाधन के ओर आता है जिसकी मात्रा ज्ञात नहीं है और जिनका उपयोग वर्तमान समय में नहीं किया जा रहा है लेकिन भविष्य में किया जा सकता है, संभाव्य संभाव्य संसाधन कहलाता है। उपयोग के आधार पर भी दो वर्गों में बांटा जाता है, नवीकरणीय संसाधन और अनवीकरणीय संसाधन। तो नवीकरणीय संसाधन रिन्यूएबल resource, वैसे संसाधन नवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं जिसका शीघ्रता से नवीकरण हो जाता है। इसका दूसरा भाषा में क्या बोल सकते हैं कि वैसे संसाधन जिसका एक बार उपयोग करने के बाद पुनः उपयोग में लाया जा सकता है नवीकरणीय संसाधन कहलाता है। जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा। सौर ऊर्जा को एक बार यूज करेंगे तो फिर रिन्यू हो जाता है, फिर से उसको यूज कर सकते हैं। सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा इसके उदाहरण है। फिर है अनवीकरणीय संसाधन, नॉन रिन्यूएबल resource. वैसे संसाधन अनवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं जिनका भंडार सीमित है, एक बार समाप्त होने के बाद उनके नवीकरण होने में लाखों वर्ष लग सकते हैं। जैसे नवीकरणीय अनवीकरणीय संसाधन क्या है, एक बार समाप्त हो गया तो वह लाखों वर्ष के बाद फिर से बनेगा, तो अनवीकरणीय संसाधन कहलाता है। जैसे पेट्रोलियम, कोयला, प्राकृतिक गैस आदि। वितरण के आधार पर संसाधन को दो वर्गों में बांटा गया है, सर्वव्यापक संसाधन, स्थानिक संसाधन। सर्वव्यापक संसाधन वैसे संसाधन जो सभी जगह पाए जाते हैं सर्वव्यापक संसाधन कहलाते हैं, जैसे वायु। सर्वव्यापक संसाधन वैसे संसाधन जो सभी जगह पाए जाते हैं सर्वव्यापक संसाधन कहलाते हैं, जैसे में वायु। वायु क्या है, सभी जगह पे पाया जाता है आसानी से। फिर है स्थानिक संसाधन, वैसे संसाधन जो निश्चित स्थानों पर ही पाए जाते हैं स्थानिक संसाधन कहलाते हैं। जो निश्चित स्थान पर ही पाया जाएगा स्थानिक संसाधन कहलाएगा। जैसे लौह अयस्क, तांबा, ये सभी जगह नहीं पाया जाता है, किसी एक विशेष जगह पे ही, विशेष स्थान पर ही पाए जाते हैं तो स्थानिक संसाधन कहलाता है। चलिए आज का क्लास यहीं तक। इससे पहले के वीडियो में हम लोग इसके रीड कर चुके थे, बुक को रीड किए थे। आज उसके परिभाषा ये सब सब लिखवा दिया गया है, समझा भी दिया गया है। इसके बाद अभ्यास के क्वेश्चन आएंगे। आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें और लोगों तक पहुंचाएं। Take care, bye bye, have a nice day.